Hello friends, चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा नेक्स्ट वीडियो जो कि आईटीआई एनुअल एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। पिछले वीडियो में हम सभी लगभग उनतालीस Mcq देख चुके थे जो कि डीसी जनरेटर से संबंधित थे। उसी को आगे बढ़ाते हुए आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग का क्या कार्य है? तो डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग का कार्य, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक स्प्लिट स्लिप रिंग होता है और एक स्प्लिट रिंग होता है। तो स्लिप रिंग होता है जो वो पूरा रिंग टाइप होता है और स्प्लिट रिंग होता है जो वो कटा कटा रहता है, बीच में कटा हुआ रहता है, जो कि हमारा जो डीसी मोटर में कम्यूटेटर होता है उसका काम होता है एसी को डीसी बनाना और डीसी को एसी बनाना। तो उसी प्रकार वो कम्यूटेटर भी डीसी बना के देता है क्योंकि वो कटे कटे हुए भाग से बना होता है, उसको स्प्लिट किया हुआ भाग होता है। तो स्प्लिट रिंग जहाँ भी लगा रहेगा वहाँ से अगर करंट जाएगा, अगर एसी है तो डीसी बन जाएगा। डीसी का खासियत है कि एक दिशा में <clears throat> एक दिशा में करंट बहता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ठीक है। इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा, एक दिशा में आउटपुट बनाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में किस प्रकार का वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है? तो जो डीसी जनरेटर होता है उसमें किस प्रकार का वोल्टेज बनता है? पल्सेटिंग वोल्टेज, ऑसिलेटिंग वोल्टेज की alternating voltage, DC current voltage. तो उसमें अल्टरनेटिंग वोल्टेज अर्थात एसी वोल्टेज बनता है। क्या बनता है? एसी वोल्टेज बनता है। जी डीसी जनरेटर के जो आर्मेचर होता है उसमें <clears throat> एसी वोल्टेज ही बनता है, ठीक है, चाहे एसी करंट जो भी है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसमें। अगला क्वेश्चन है, यहाँ यक्स के रूप में चिन्हित स्लॉट का उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पर आर्मेचर दिया हुआ है, जो कि आर्मेचर का एक लेमिनेटेड पत्ती दिया हुआ है, जिसमें यक्स के रूप में यहाँ पर चिन्हित भाग का नाम पूछा हुआ है, जो कि शाफ्ट पे लगा रहता है। इसको आर्मेचर की जो लेमिनेटेड पत्ती है इसको कसने के लिए यहाँ पर चाबी लगाई जाती है, तो कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन में क्या क्या है इसमें? कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, वायु परिसंचरण बनाने के लिए, स्नेहन उपयोग करने के लिए, शाफ्ट से आसानी से हटाने के लिए। इसमें ऑप्शन सही होगा to fix the key way, option number A सही होगा।
डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या होता है? डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या होता है? तो फील्ड जनरेटर की बात किया जाए तो उसमें फील्ड जो भी होता है उसमें फील्ड कॉइल का मतलब कि उसमें जब करंट जाता है तो वो मैग्नेट बन जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर देखते हैं, चुंबक बनाने के लिए होगा, कुंडलीय फ्लक्स का निर्माण करने के लिए, <clears throat> ध्रुवों को चुंबकित करना, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला, बड़े डीसी जनरेटर मशीनों के पोल को <clears throat> कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? जो बड़े डीसी जनरेटर होते हैं उनके पोल कोर बनाने के लिए, पोल कोर का मतलब होता है डीसी जनरेटर में जहां पोल होता है अर्थात चुंबक, उसका कोर होता है, उसी लोहे का कोर होता है जो कि लेमिनेटेड पत्तियों का बनाया जाता है। तो उस पर <clears throat> क्या होता है कि नरम लोहे के क्या है कि cast steel, cast iron, soft iron, stainless steel, तो इसमें स्टेनलेस स्टील का बना होता है, ठीक है, स्टेनलेस स्टील का बना होता है। अगला क्वेश्चन है, क्यों pole core stamping DC generator में प्रचलित करते हैं? कहने का मतलब इस क्वेश्चन में कि डीसी जनरेटर में जो पोल होता है उसके कोर को लेमिनेटेड क्यों बनाते हैं, स्टैंपिंग करके, मतलब पंचिंग करके। तो जो लेमिनेटेड पत्तियों को एक दूसरे के ऊपर सटा करके बनाते हैं तो उससे क्या होता है कि भंवर धारा हानियाँ कम होती हैं। ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसमें, ऑप्शन <coughs> ऑप्शन नंबर डी सही होगा, क्योंकि जो भंवर धारा पत्तियाँ इसमें क्या होता है कि जब आर्मेचर में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है, ठीक वही प्रक्रिया आर्मेचर की बॉडी में होती है, तो उसमें भी एक भंवर धाराएं उत्पन्न होती हैं जिसको हम बाहर टर्मिनल के द्वारा निकाल नहीं पाते हैं, जो कि भंवर धारा के रूप में उसी में घूमता रहता है। इसी भंवर धारा के कारण मशीन गर्म होने लगती है और इस भंवर धारा को कम करने का एकमात्र उपाय होता है कि जो भी बॉडी के अंदर जिस पर भी कॉइल लपेटा जाता है उनको एक पत्तियों का एक के ऊपर एक स्टैंपिंग करके बनाया जाता है ताकि भंवर धारा हानियाँ कम हो जाएं। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है?
तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया में क्या होता है कि डीसी जनरेटर का मतलब कि डीसी सप्लाई मिलेगा। इलेक्ट्रोप्लेटिंग की प्रक्रिया होती क्या है? तो इस प्रक्रिया में किसी धातु के ऊपर किसी दूसरी धातु का परत चढ़ाया जाता है, जैसे लोहे पर सोने का पानी चढ़ाना, यह प्रक्रिया एक प्रकार का इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहा जाता है। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया में डीसी सप्लाई की ज़रूरत होती है, जो कि और स्थिर सप्लाई की ज़रूरत होती है, जिसमें शंट जनरेटर इसके लिए फिट बैठता है और डीसी शंट जनरेटर स्थिर सप्लाई तथा डीसी सप्लाई देता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में कंपनसेटिंग वाइंडिंग का उद्देश्य क्या होता है? डीसी जनरेटर में कंपनसेटिंग वाइंडिंग का उपयोग क्या होता है? तो कंपनसेटिंग वाइंडिंग चूँकि <clears throat> इसमें विचुंबकीय प्रभाव को बेअसर करता है, ऑप्शन नंबर सी सही है। एक इसमें विचुंबकीय प्रभाव क्या होता है? विचुंबकीय प्रभाव का मतलब ये हुआ कि जब मेन चुंबक होता है, जो मुख्य चुंबक, उसके चुंबकीय क्षेत्र में आर्मेचर घूमता है तो अपना खुद का भी जब उसमें करंट <clears throat> और वोल्टेज बनाता है आर्मेचर में, तो उसी करंट और वोल्टेज के कारण आर्मेचर में भी अपना एक चुंबक बन जाता है, जो कि जो पहले मेन चुंबक था उस चुंबक को आर्मेचर का चुंबक अब क्या करता है कि कमज़ोर करने लगता है। इसी प्रक्रिया को आर्मेचर रिएक्शन कहते हैं। तो आर्मेचर रिएक्शन कारण एक कमज़ोर होने लगता है। इसे कमजो <clears throat> इसी का इसी कमजोरी को ख़त्म करने के लिए कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें सी सही होगा, न्यूट्रलाइज द डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट, विचुंबकीय प्रभाव को बेअसर करने। अगला क्वेश्चन है, यदि शंट फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध <coughs> प्रतिरोध मान से ऊपर हो तो क्या प्रभाव पड़ता है डीसी जनरेटर पर? तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डीसी जनरेटर है, मान लीजिए शंट फील्ड है जिसका, शंट फील्ड का मतलब ये आर्मेचर हो गया, आर्मेचर के समांतर में ये जनरेटर जुड़ा हुआ है। तो इस जनरेटर में क्या होगा कि ये शंट फील्ड वाइंडिंग है, इसका <clears throat> जब भी आर्मेचर में करंट बनेगा तो इधर लोड की तरफ जाएगा, जो कि बल्ब का सिंबल है, इसमें जाएगा। यहाँ से करंट निकलेगा तो इधर भी जाएगा और इधर शंट फील्ड की तरफ जाएगा। शंट फील्ड की तरफ जाएगा तो इसमें क्या होगा कि चुंबकीय फील्ड मजबूत होगा और इसी चुंबकीय के कारण इस आर्मेचर में विद्युत वाहक बल काफ़ी अच्छा बनता है। <coughs> जब ये चुंबकीय जब ये चुंबकीय फील्ड, अगर मान लीजिए कि इसमें बहुत ज़्यादा प्रतिरोध होगा, बहुत ज़्यादा प्रतिरोध होगा तो इसमें धारा जाएगा ही नहीं, तो इसमें चुंबक नहीं बन पाएगा, और जब चुंबक नहीं बनेगा तो इसमें वोल्टेज भी नहीं बनेगा। अर्थात इस क्रांतिक मान से एक ऐसा मान जिससे ऊपर नहीं होना चाहिए इसका प्रतिरोध, ठीक है, तो <clears throat> आउटपुट वोल्टेज क्या होगा, नहीं बनेगा। तो वही पूछ रहा है कि डीसी शंट जनरेटर में जब क्रांतिक प्रतिरोध से ज़्यादा प्रतिरोध हो जाएगा इसका शंट फील्ड का, तो क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इसमें करंट ही नहीं जा पाएगी, तो इसमें चुंबक नहीं बन पाएगा, इसलिए आउटपुट पर कोई भी वोल्टेज नहीं मिलेगा, आउटपुट वोल्टेज पल्सेटिंग होगा। अगला आप देखते हैं, आउटपुट वोल्टेज सामान्य से ऊपर हो जाएगा, ऐसा तो है नहीं। जनरेटर वोल्टेज बनाने में विफल रहता है, यही ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा, जनरेटर वोल्टेज बनाने में विफल होगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, डीसी जनरेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव क्या होता है। क्योंकि हम जानते हैं कि आर्मेचर प्रक्रिया, आर्मेचर रिएक्शन में, इसको हिंदी में अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, आर्मेचर रिएक्शन। आर्मेचर रिएक्शन क्या होता है, जब मुख्य चुंबक को आर्मेचर में बना हुआ जो चुंबक होता है वो न्यूट्रलाइज करता है, यानी कमज़ोर करता है, वीक करता है। इस प्रक्रिया को ही आर्मेचर रिएक्शन कहते हैं। तो आर्मेचर रिएक्शन से जब मुख्य फील्ड जो कमज़ोर होने लगेगा तो आर्मेचर में बनने वाला विद्युत वाहक बल भी कमज़ोर होने लगेगा, ठीक है। यह एक तरीके से मशीनों के लिए ड्रॉबैक यानी हानि होती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो वही पूछ रहा है कि डीसी जनरेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया का क्या प्रभाव होता है। तो आउटपुट वोल्टेज स्पंदित होता है यानी पल्सेटिंग होता है, आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज होता है यानी कम हो जाता है। तो अभी क्या बता रहे थे हम, किससे जब बाहरी फील्ड कमज़ोर हो जाएगा यानी चुंबक कमज़ोर हो जाएगा तो उसमें जो आर्मेचर घूम रहा है वो कम वोल्टेज बनाएगा यानी आउटपुट वोल्टेज कम हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका, ठीक है। अगला है सिंप्लेक्स वेव वाउंड आर्मेचर के साथ चार पोल डीसी जनरेटर में 1020 कंडक्टर हैं और 1500 आरपीएम पे ये संचालित हो रहा है जनरेटर। उसमें फ्लक्स प्रति पोल दशमलव डबल जीरो सेवन वेबर है। उत्पादित ईएमएफ की गणना करें। अब मान लीजिए कि एक शंट जनरेटर मान लीजिए, ठीक है, यहाँ आर्मेचर है, आर्मेचर, तो यहाँ पर हम टर्मिनल वोल्टेज वोल्ट मीटर से नापना है। अब ये जनरेटर मान लीजिए कि हमारा क्या है, घुमा रहे हैं, कितना आरपीएम पे घूम रहा है, 1500 आरपीएम पे घूम रहा है।
पंद्रह सौ आरपीएम पे घूम रहा है। तो हम पहले सबसे बड़ी बात कि जब यहाँ इसको घुमाएंगे तो इसमें करंट जो बनेगा वो इधर भी जाएगा इधर भी जाएगा। अब ये चुंबक है जो, इसके द्वारा जो फ्लक्स निकल रहा है दशमलव जीरो जीरो सात वेबर निकल रहा है, इसी फ्लक्स में ये आर्मेचर घूम रहा है। अब ये पूछ रहा है डीसी जनरेटर कितना वोल्टेज बना के हमको देगा, तो इसके लिए एक सूत्र होता है ईएमएफ का, पी फाई जेड एन बटा सिक्सटी ए बोल्ट, ठीक है। इसका मात्रक क्या होता है, वोल्ट होगा। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर रख देंगे P का मान चार रखेंगे, चूँकि सिंप्लेक्स वेव वाइंडिंग है तो वेव वाइंडिंग जब भी होता है, चूँकि सिंप्लेक्स होता है तो सिंप्लेक्स में वेव वाइंडिंग जब रहेगा तो समांतर पथों की संख्या वेव वाइंडिंग में हमेशा दो रहती है। क्या रहती है, दो रहती है। और इसके बाद एन का मान कितने आरपीएम पे घूम रहा है, तो यहाँ पर 1500 आरपीएम पे घूम रहा है, तो एन का मान 1500 आरपीएम रख दीजिए। जेड का मान मतलब इस मशीन में कित जो वाइंडिंग होता है, बहुत सारे तार लपेटे जाते हैं, उसमें जो चालक होते हैं चालकों की संख्या 1020 है, तो जेड का मान चार एक हज़ार बीस रख दीजिए। फाई का मान दशमलव जीरो सात जीरो जीरो सात रख रख दीजिए, और पी का मान चार पोल है तो चार रख दीजिए, और बाकी सभी को कैलकुलेशन करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, तीन सौ संतावन वोल्ट आपको टर्मिनल पे मिलेगा। ठीक है, अगला देखते हैं, बड़े डीसी जनरेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया के प्रभाव को कैसे बेअसर किया जा सकता है। मान लीजिए कि एक बड़ा डीसी जनरेटर है तो उसमें आर्मेचर प्रतिक्रिया जो होती है, आर्मेचर रिएक्शन होता है, तो उसके लिए कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है। क्या प्रयोग किया जाता है, यूजिंग कंपनसेटिंग वाइंडिंग, ठीक है। और अतिरिक्त इंटरपोल, तो इंटरपोल क्या आता है कि कम्यूटेशन प्रक्रिया को सुधार करने के लिए <coughs> किया जाता है, क्योंकि कम्यूटेशन प्रक्रिया जब खराब होती है उस समय रिएक्टेंस वोल्टेज को ख़त्म करने के लिए इंटरपोल वाइंडिंग की जाती है, जो कि आर्मेचर के श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है। और कंपनसेटिंग वाइंडिंग जो होती है वो आर्मेचर रिएक्शन के प्रभाव को ख़त्म करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये भी क्या होता है कि आर्मेचर के श्रेणी क्रम में भी जुड़ा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें सही होगा, यूजिंग कंपनसेटिंग वाइंडिंग। ठीक है, आर्मेचर प्रतिक्रिया के प्रभाव को बेअसर करने के लिए। और अभी हमने बताया था कि आर्मेचर प्रक्रिया होती क्या है। आर्मेचर प्रतिक्रिया जब डीसी जनरेटर होता है जो, उसमें आर्मेचर प्रक्रिया में क्या होता है कि आर्मेचर का चुंबकीय फ्लक्स फील्ड के चुंबकीय फ्लक्स को कमज़ोर करता है, तो उसी प्रक्रिया को आर्मेचर रिएक्शन कहते हैं। ऐसा होना नहीं चाहिए। इसी जो आर्मेचर होता है, आर्मेचर के चुंबकीय फ्लक्स को ख़त्म करने के लिए कंपनसेटिंग वाइंडिंग लगाया जाता है और यही कंपनसेटिंग वाइंडिंग आर्मेचर के चुंबकीय फ्लक्स को ख़त्म कर देता है, तो जो चुंबक होता है उसका चुंबकीय फ्लक्स बरकरार बना रहता है। ठीक है, तो इसमें आर्मेचर रिएक्शन को ख़त्म करने के लिए क्या प्रयोग किया जाएगा? यूजिंग कंपनसेटिंग वाइंडिंग। ठीक है, कंपनसेटिंग वाइंडिंग का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होता है अगर इसे लंबे समय तक बंद रखा जाए? तो भाई डीसी जनरेटर है, अगर इसे बहुत देर तक, बहुत समय तक अगर वैसे ही छोड़ देंगे तो उसका जो अवशिष्ट चुंबकत्व, पहले शुरुआत में मान लीजिए डीसी जनरेटर है तो उसके फील्ड में थोड़ा सा अवशिष्ट चुंबकत्व रहता है, उसी में आर्मेचर घूमता है और थोड़ा बहुत वोल्टेज बनाता है, और वोल्टेज बनाएगा तो थोड़ा बहुत उसके आर्मेचर में करंट भी बनेगा, जो कि <coughs> जो कि फील्ड वाइंडिंग में भी घूमता है। तो फील्ड वाइंडिंग में जब करंट वही बन के जाएगा थोड़ा सा ही, तो उस फील्ड वाइंडिंग का कम जो चुंबक है और भी मजबूत होगा। इस तरीके से फील्ड वाइंडिंग और भी ज़्यादा मजबूत चुंबक बनाएगी। इस प्रकार उसी मजबूत चुंबकीय क्षेत्र में हमारा आर्मेचर घूमता रहता है। अब <clears throat> जब आर्मेचर घूमेगा तो उसमें और भी ज़्यादा वोल्टेज बनेंगे। ठीक है, तो जिस मशीन में यही अगर अवशिष्ट चुंबकत्व तो ख़त्म हो जाएगा तो वो मशीन वोल्टेज नहीं बनाएगी। और जो भी मशीन है और उसको ज़्यादा दिन तक आप बंद करके रख देंगे या फिर गर्म कर देंगे, पीट देंगे, तो उसके अंदर का जो चुंबकत्व है ख़त्म हो जाता है। क्योंकि अवशिष्ट चुंबकत्व होता क्या है? अवशिष्ट चुंबकत्व वही होता है जो जैसे मान लीजिए हम किसी लोहे के करीब, किसी लोहे को एक बार चुंबक में सटा दें तो उसमें चुंबक से हटा लेने के बाद भी उसमें चुंबक रह जाता है। इसी प्रक्रिया <clears throat> इसी को जो बचा हुआ रह जाता है चुंबक, उसी को अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं। वही वही चीज़ जो है कि आर्मेचर के फील्ड डीसी जनरेटर के फील्ड वाइंडिंग में रहती है, जो कि ज़्यादा समय तक अगर आप यूज नहीं करते हैं तो अवशिष्ट चुंबकत्व खत्म हो जाता है। इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अब अगला क्वेश्चन है, इसमें फोर पोल डायनेमो के प्रेरित ईएमएफ की गणना करना है। ये भी एक प्रकार का जनरेटर है जिसमें कह रहा है कि ईएमएफ गणना करना है, अर्थात ईएमएफ का सूत्र हमने अभी बताया था पी फाई जेड एन बटा के सिक्सटी ए, जो कि वोल्ट में होता है। ठीक है, <clears throat> यहाँ पर यहाँ पर दिया है कंडक्टरों की कुल संख्या कितना है, 600। जेड का मान कितना है, 600 है, और आरपीएम कितना है, 1000 आरपीएम है। 1000 आरपीएम मतलब जनरेटर 1000 आरपीएम पे घूम रहा है। और पी मतलब पोल, यानी कि वो जनरेटर में 4 पोल हैं जिस पर कि मैग्नेट बनते हैं, तो पी का मतलब 4 रख देंगे आप। लैप वाइंडिंग है तो लैप वाइंडिंग की जाती है, चूँकि हम सभी जानते हैं कि जनरेटर के आर्मेचर में ही विद्युत वाहक बल बनता है और आर्मेचर घूमता है चुंबकीय क्षेत्र के अंदर, ठीक है। जैसे यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ आर्मेचर हो गया ऐसे, ठीक है। अब ये क्या है, इसको हम लोग घुमाते हैं, ठीक है। जब ये आर्मेचर में <clears throat> विद्युत वाहक बल बनेगा तो उसको हम बाहर निकाल लेते हैं और बल्ब वगैरह जलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, P का मान दे दिया है कि ये जैसे दो पोल है तो इसमें चार पोल दिया हुआ है। इस पोल से निकलने वाला फ्लक्स का मान, यहाँ से जो फ्लक्स निकलता है आर्मेचर के अंदर से काटते हुए इस फ्लक्स इस पोल में जाता है, तो उसका प्रतिपोल फ्लक्स का मान यहाँ पर <clears throat> दिया हुआ है दशमलव छः जीरो छः चार, ठीक है। तो फाई का मान दिया है, जेड का मान 600 दिया है, एन का मान 1000 आरपीएम दिया है, 60 दिया है। ए का मतलब लैप वाइंडिंग में यहाँ पर जितने भी पोल की संख्या रहेगी लैप वाइंडिंग में उतने ही समांतर पथ होते हैं। समांतर पथ चूँकि आर्मेचर में जो वाइंडिंग किए जाते हैं जिसमें वोल्टेज बनता है उसी में समांतर पथ होते हैं। बहुत सारे तार लपेट कर एक बिंदु पे जोड़ेंगे और फिर उसी का दूसरा सिरा दूसरे बिंदु पे जोड़ेंगे, तो वो उन सभी तारों का जो कॉयल होगा वो चार <clears throat> लगभग चार पोल हैं तो चार समांतर पथ में जुड़े रहेंगे। तो ए का मान क्या रखेंगे लैप वाइंडिंग में, जितने समा पोल रहेंगे उतना ही ए का मान रहेगा, ठीक है। इस प्रकार सभी का मान रखेंगे सूत्र में तो आपको मिलेगा 640 वोल्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, यदि मुख्य क्षेत्र का प्रवाह डीसी जनरेटर में विकृत हो जाए तो प्रेरित ईएमएफ पर क्या प्रभाव पड़ता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, अभी हमने बताया था कि ये डीसी जनरेटर है जिसका ये आर्मेचर हो गया, इधर मान लीजिए कि हमको सप्लाई निकालना है, ठीक है, <clears throat> ऐसे मान लीजिए कोई लोड हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या कहा है, कि इसका जो चुंबक बनता है, इसका चुंबकीय फ्लक्स इसके आर्मेचर में जो कटेगा उस समय टेढ़ा टाढ़ा हो जाए, विकृत हो जाने, विकृत का मतलब टेढ़ा हो जाए, तो ये आर्मेचर इसके चुंबकीय क्षेत्र में जब घूमेगा तो कम ज़्यादा काट करेगा इसके फ्लक्स को, कभी कम काटेगा कट करेगा, कभी ज़्यादा, सही से कट नहीं करेगा, तो इसमें जो भी वोल्टेज बनेगा इस आर्मेचर में वो कम बनेगा। तो इसलिए जब डीसी जनरेटर में जो क्षेत्र का प्रवाह है जनरेटर में विकृत हो जाए, क्षेत्र प्रवाह का मतलब यदि मुख्य क्षेत्र का प्रवाह डीसी जनरेटर में विकृत हो जाए तो प्रेरित ईएमएफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा? प्रेरित ईएमएफ बढ़ेगा, प्रेरित ईएमएफ घटता है, प्रेरित ईएमएफ में कोई बदलाव नहीं, प्रेरित ईएमएफ में शून्य हो जाता है, तो प्रेरित ईएमएफ क्या हो जाता है? घटता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसमें। अगला है डीसी जनरेटर के ब्रश में भारी स्पार्किंग का कारण क्या होता है? जैसे डीसी जनरेटर हो गया तो यहाँ पर इसके आर्मेचर से जो घूमते हुए चीज़ से अगर करंट निकालना है तो इसमें एक ब्रश टाइप का लगा रहता है। ब्रश का मतलब आप जो मंजन करते हैं वैसा ब्रश नहीं होगा, एक्चुअली ये घूमने वाला पार्ट है आर्मेचर, तो उसके कम्यूटेटर लगे होते हैं। कम्यूटेटर सेगमेंट जो कि कॉपर का बना होता है, उसी पर उसके शाफ्ट पर रगड़ करता है ये। ये जैसे मान लीजिए हम लोग पेंसिल जो लिखते हैं उसका काला वाला भाग होता है, उसी टाइप का एक मटेरियल होता है जो कि इरेजर होता है, मेटौना हम लोग बोलते हैं जैसे गांव देहात में, उसी टाइप का इसमें रहता है। काला काला दो सिरों पे लगा देते हैं जिसको हम ब्रश बोलते हैं। इसी ब्रश तो ब्रश में जो यहाँ पर रगड़ करेगा तो भारी स्पार्किंग होती है, उसका कारण क्या होता है उसी को पूछा है। डीसी जनरेटर में ब्रश में भारी स्पार्किंग का कारण क्या है? तो भारी स्पार्किंग का कारण देखिए ऑप्शन नंबर ए है फील्ड वाइंडिंग में, ठीक है, फील्ड वाइंडिंग में शॉर्ट सर्किट, आर्मेचर वाइंडिंग में short circuit, M N A G N A की स्थिति जो है पोजीशन चेंज हो गई है, ये, ये कह रहा है। ब्रश के रूप में बहुत अधिक स्प्रिंग तनाव, कहने का मतलब यहाँ पर जो कि यहाँ मान लीजिए ऐसे फील्ड वाइंडिंग है, यहाँ पर यहाँ पर ब्रश लगा दिए, यहाँ पर ब्रश लगा दिए, ऐसे जोड़ दिए, ऐसे जोड़ दिए, ठीक है। तो जो ये बहुत तेज़ी से घूम रहा है तो यहाँ स्पार्किंग दोनों पे होगी, तो कि करंट इसमें से जाएगा तो स्पार्किंग होगी, तो उसी को पूछ रहा है। तो ये स्पार्किंग कब नहीं होती है? जब एम एन ए और जी एन ए का पोजीशन सही सिचुएशन पे स्थित होता है तो नहीं होती है, जहाँ उसको होना चाहिए। तो एम एन ए स्थिति बदल जाती है जब उस समय भारी स्पार्किंग इस पे होती है। इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। एम एन ए का मतलब होता है magnetic neutral axis, G N A का मतलब G N geometrical neutral axis होता है। इसमें एम एन ए का पोजीशन जैसे ही चेंज होता है, इस कम्यूटेटर के पर स्थित जो ब्रश होता है इस पर भारी स्पार्किंग होने लगती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका।